सो हे गाइस, आप सभी का स्वागत है all about running के इस यूट्यूब चैनल पर। सो 16 सितंबर 2018 Berlin Marathon, जैसा कि हम सभी ने 2018 के Berlin Marathon में 42 किलोमीटर्स के फुल मैराथन का WORLD RECORD को ब्रेक होते हुए दिखा था, जिससे कि very talented Kenyan, Kenyan long distance runner Eliud Kipchoge ने 2018 के Berlin Marathon को 2 hours 1 minute and 39 second के टाइम के साथ रन करके इन्होंने यहाँ पर मैराथन का एक नया WORLD RECORD सेट किया था। एंड जस्ट इसके नेक्स्ट ईयर यानी कि 2019 के Berlin Marathon में, जहाँ पर कि Eliud Kipchoge ने पार्टिसिपेट नहीं किया था, लेकिन एक बहुत ही बड़े लेजेंड एथलीट ने पार्टिसिपेट किए थे, जो कि एक लॉन्ग डिस्टेंस Running के कह सकते हैं कि सबसे ऊपर नाम इनका लिया जाता है। ये सबसे बड़े लॉन्ग डिस्टेंस Running के एथलीटों में से एक हैं। सो, जिनका नाम है इथोपिया के केनेनिसा बकेले, जो कि 4 टाइम ओलंपिक मेडलिस्ट रह चुके हैं, 8 टाइम वर्ल्ड क्रॉस कंट्री के चैंपियन रह चुके हैं, 5000, 10,000 मीटर के वर्ल्ड चैंपियन रह चुके हैं और 5000 और 10,000 मीटर के प्रीवियस WORLD RECORD holder भी ये रहे हैं। सो केनेनिसा बकेले ने 2019 के Berlin Marathon को 2 hours 1 minute and 41 second के टाइम के साथ रन किया, जिसके साथ ये सिर्फ 2 सेकेंड से चूक गए 2018 के Berlin Marathon में, जिससे में कि Eliud Kipchoge ने मैराथन का WORLD RECORD सेट किया था। सो ये सिर्फ 2 सेकेंड से उस मैराथन के WORLD RECORD को ब्रेक करने से चूक गए थे। और आज तक मैराथन का सिर्फ दो ही यही दो ऐसे एथलीट हैं जो कि मैराथन को 2 आवर्स एंड 2 मिनट से कम समय में रन किए हुए हैं और अदर कोई भी एथलीट इतने ज़्यादा फास्ट टाइम के साथ मैराथन को नहीं रन कर पाया है जितने कि ये दोनों एथलीट रन किए हुए हैं। अगर 2018 के Berlin Marathon का कोई भी एथलीट यदि उस WORLD RECORD को ब्रेक करना चाहे तो किस पेस में उसे रन करना होगा। सो मैराथन जैसे कि मैंने आप सभी को बताया 42.2 किलोमीटर्स का एक आ, सबसे लॉन्ग रे, रेस होता है, जिसे सबसे लंबी दूरी की रेस माना जाता है। सो, अगर कोई Eliud Kipchoge के मैराथन को आ, कोई भी एथलीट मैराथन का WORLD RECORD को ब्रेक करना चाहे, सो उसका मैं आपको एक एवरेज पेस बता रहा हूँ, जिस पेस से अगर वो रन करता है तो शायद कोई एथलीट इस मैराथन के WORLD RECORD को ब्रेक कर सके। सो, आ, जो आ, किलोमीटर में मैं बता रहा हूँ, 2 मिनट 53 सेकेंड पर किलोमीटर के पेस से रन करना होगा, यानी कि आपको 2 मिनट 53 सेकेंड में 1 किलोमीटर रन करना है और आपको इसी पेस के हिसाब से 42 किलोमीटर तक कंटिन्यू रन करना पड़ेगा, तब जाके कोई भी एथलीट इस मैराथन के WORLD RECORD marathon का पेस कोई अचीव कर पाएगा।
अगर मैं इसे माइल में कन्वर्ट करूँ तो ये four minute thirty eight second per mile के पेस से रन कर रहे थे। सो एक माइल जो होता है वो आपका सोलह सौ नौ मीटर होता है। जैसा कि आर्मी का जो रेस होता है उसमें सोलह सौ मीटर रन करना पड़ता है, यानी कि जो फोर हंड्रेड मीटर का जो ग्राउंड होता है उसका चार चक्कर, और उसमें सिर्फ आप नौ मीटर और ऐड कर देते हैं, जो कि आपको विदेश में ज़्यादा, बाहर के देशों में ज़्यादा वन माइल का रेस आपको देखने को मिलेगा। सो वो वन माइल डिस्टेंस कहलाता है। सो जो बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता, सिर्फ नौ मीटर का डिफरेंस होता है, जो कि अगर कोई रन कर रहा है तो एक, एक, एक आधा सेकंड का उसमें सोलह सौ मीटर और वन माइल के डिस्टेंस में आपको एक, एक दो सेकंड का फ़र्क ज़्यादा से ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा। सो अगर आपको मैराथन को, हाँ, मैं मतलब अगर 42 किलोमीटर्स का मैराथन है तो उसमें कितने माइल्स रन करना होता है। सो अगर 42 किलोमीटर्स का मैराथन में को माइल्स में कन्वर्ट करेंगे तो आपको वो 26.2 माइल्स समथिंग होता है। तो अगर आप उसे 26 माइल में समझे तो आपको 4 minute 38 second पर माइल के पेस से कंटिन्यू 26 टाइम्स रन करना होगा, यानी कि आप हर 1609 मीटर को 4 मिनट 38 सेकेंड के पेस से रन करेंगे तो आपको कंटिन्यू से 26 बार रिपीट करेंगे। सो तो जाके आप इस मैराथन का पेस को अचीव कर पाएंगे, तो जाके कोई एथलीट इस मैराथन के WORLD RECORD को ब्रेक कर पाएगा। अगर इसे मैं पाँच किलोमीटर के, पाँच किलोमीटर के कंपेटिव में इसे मैं अगर चेंज करूं तो एक मैराथन ऐसे मैंने बताया कि बयालीस किलोमीटर का होता है। सो अगर मैं इसे चालीस भी लेके चलूँ तो अगर आप पाँच पाँच में कन्वर्ट करेंगे तो पाँच पाँच किलोमीटर अगर रन करेंगे, एट टाइम्स आप रन कर, करते हैं कोई एथलीट तो आपका फोर्टी किलोमीटर्स होता है करता है। सो उसी मतलब कि एक पाँच किलोमीटर को कोई athlete fourteen minute and twenty five second के टाइम के साथ रन करता है। सो उस पेस से आपको एट टाइम्स यानी कि पाँच किलोमीटर, दस किलोमीटर, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस, पैंतीस, चालीस, इस तरह पाँच पाँच किलोमीटर बढ़ाते हुए और हर एक पाँच किलोमीटर को आपको तकरीबन fourteen minute and twenty five second के आ, पर फाइव किलोमीटर को रन करना होगा, तो जाके कहीं कोई एथलीट इस पेस को WORLD RECORD के Marathon WORLD RECORD के पेस को अचीव कर पाएगा। सो सालों लग जाते हैं किसी भी एथलीट को एक बार पाँच किलोमीटर को चौदह मिनट पच्चीस सेकेंड में रन करने के लिए, और इन्होंने सेम प्रोसेस को एट टाइम से भी ज़्यादा बार आ, बिना रेस्ट किए कंटिन्यू उसे अचीव किया है। सो आप सोचते हैं कितना बेहतरीन इनका एंडोरेंस होगा। सो इस WORLD RECORD को ब्रेक करने के लिए इस तरह से किसी एथलीट को रन करना होगा, सो फिर जाके कहीं ये इस मैराथन के WORLD RECORD को ब्रेक कर पाया। सो काफ़ी दिनों से कोई भी एथलीट इन दोनों के टाइम के आसपास भी नहीं रन कर पा रहा था, तो सभी को लगा था कि अगर नेक्स्ट टाइम भी कोई आ, WORLD RECORD ब्रेक करेगा तो इन दो में से ही कोई एथलीट ब्रेक करेगा। सो आ, जैसा कि Eliud Kipchoge ने फिर 2020 में एक सब टू मैराथन को भी रन किया था।
सो, अगर सभी सभी लोगों को उम्मीद था कि कोई भी एथलीट अगर ब्रेक करता है तो ये इन दोनों में से ही कोई एथलीट होगा जो कि इस Marathon के वर्ल्ड रिकॉर्ड को दोबारा से ब्रेक कर पाएगा। सो सो तो इन दोनों में से ही किसी एक एथलीट ने इस बार के 2022 के Berlin Marathon का Berlin Marathon में Marathon के वर्ल्ड रिकॉर्ड को ब्रेक किया है। सो, इन्हें कोई भी इंट्रोडक्शन की ज़रूरत तो है नहीं। Very talented Kenyan runner endurance legend marathon world record holder two times Olympic marathon champion sub two marathon यानी कि दो घंटे से कम समय में Marathon को रन करने वाले एथलीट। ऑब्वियसली Eliud Kipchoge ने एक बार फिर से ही अपने Marathon के ही वर्ल्ड रिकॉर्ड को फिर से ब्रेक कर दिया है और इन्होंने इस बार के 25 सितंबर 2022 के Berlin Marathon में इन्होंने 42 किलोमीटर्स के फुल Marathon को two hours one minute and nine second के टाइम के साथ इन्होंने रन करके एक बार फिर से Marathon का वर्ल्ड रिकॉर्ड को ब्रेक कर दिया है। इस दौरान इनका जो पेस था वो था two minute fifty two second per kilometre, four minute thirty seven second per mile. अगर मैं इसे फाइव के में यानी कि पाँच किलोमीटर में पर फाइव किलोमीटर का पेस बताऊँ so fourteen minute twenty one second per five kilometre. और जिसके बाद ही ऑल टाइम यानी कि इतिहास के जब से Marathon रन किया जा रहा है उस समय से और आज तक के Marathon में टॉप फाइव यानी कि पाँच सबसे तेज़ Marathon रन करने वाले लिस्ट में चार इन्हीं का नाम है। सो, इस बार के 2022 में जैसा कि इन्होंने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया एक नंबर पे सबसे पहले world record two hours one minute thirty nine second Eliud Kipchoge. Second fastest time जो कि इन्होंने 2018 के Berlin Marathon में इनका प्रीवियस प्रीवियस वर्ल्ड रिकॉर्ड था two hours one minute thirty nine second. और अब थर्ड फास्टेस्ट टाइम हो गया है केनेनिसा बकेले का 2019 के Berlin Marathon का two hours one minute forty one second. और fourth all time fastest time भी Eliud Kipchoge का ही है two hours two minute thirty seven second. और fifth all time fastest marathon time भी Eliud Kipchoge का ही है two hours two minute and forty second. So अब आज के इस वीडियो में मैं अब इस Marathon में का जो वर्ल्ड रिकॉर्ड Eliud Kipchoge ने बनाया है इस Marathon के बारे में थोड़ा सा डिटेल में आइए जान लेते हैं। सो, इस 2022 के Berlin Marathon में तकरीबन पैंतालीस हज़ार पाँच सौ सत्ताईस और पूरे वर्ल्ड से एक सौ सत्तावन देशों से लोगों ने पार्टिसिपेट किया था। सो, जैसे ही इस रेस में गन फायर होता है वैसे ही सभी पैंतालीस हज़ार पाँच सौ सत्ताईस रनर आगे की ओर इस रेस में भागने लगते हैं। इस रेस का आ, कुछ मिनट तो काफ़ी भीड़ था इस रेस में क्योंकि सभी रनर एक साथ ही स्टार्ट करते हैं इस रेस को। बहुत से Marathon में होता है कि जो प्रो एलाइट लेवल के एथलीट होते हैं वो सबसे आगे होते हैं और उनको उनके कुछ देर बाद पीछे से आ, जो कि उतना प्रोफेशनल रनर नहीं होते वो सभी रेस को स्टार्ट करते हैं। लेकिन इस Marathon में सभी ने एक साथ ही इस रेस को स्टार्ट किया था।
सो सबसे आगे पहले के कुछ मिनट काफ़ी ज़्यादा इस रेस में भीड़ रहता है। तो इस रेस में टू किलोमीटर के मार्ग पर जाकर ये रेस थोड़ा सा जाके क्लियर होता है। और अब जाके यहाँ पर टू किलोमीटर यानी कि पहला दो किलोमीटर जिसमें कि सबसे आगे जो इलाइट लेवल के कुछ एथलीट थे, लगभग चौदह से पंद्रह रनर थे, वो आगे की ओर सबसे रन कर रहे थे। उन्हीं में से Eliud Kipchoge भी थे और प्रीवियस ईयर के दो हज़ार इक्कीस यानी कि दो हज़ार इक्कीस के Berlin Marathon के चैम्पियन गाय अडोला भी उन्हीं सभी पंद्रह में से चौदह पंद्रह एथलीटों में के साथ रन कर रहे थे। तो पहला दो kilometre five minute forty nine second में कंप्लीट होता है। लेकिन जस्ट दो किलोमीटर के बाद अगले तीन एक किलोमीटर के बाद ही, यानी कि तीन किलोमीटर, पहला तीन किलोमीटर के बाद ही इस रेस में जो दो किलोमीटर तक चौदह पंद्रह रनर रनर एक साथ रन कर रहे थे, वो तीन किलोमीटर के बाद ही थोड़े से आगे बढ़ते ही वो चौदह रनर में से दो ग्रुप डिवाइड हो गया। छः सात रनर एक आगे की ओर रन कर रहे थे, जो कि सबसे आगे की ओर रन कर रहे थे, और छः सात रनर उनमें से हट के थोड़ा सा पीछे की ओर आ गए थे। सो तीन किलोमीटर के बाद ये ग्रुप और क्लियर हो गया था। और वहीं इस रेस का पहला पाँच किलोमीटर चौदह मिनट चौदह सेकेंड में कंप्लीट होता है, जो कि मैराथन हिस्ट्री का फर्स्ट सबसे फास्टेस्ट फाइव किलोमीटर ये है। और अभी तक इस मैराथन में पहले पाँच किलोमीटर में छः रनर थे, जो कि एक साथ रन कर रहे थे सभी। और ये ये छः रनर काफ़ी समय तक सभी एक साथ रन करते हैं, उस तकरीबन हाफ मैराथन तक। उसके बाद ये ग्रुप थोड़ा सा क्लियर होता है, कुछ रनर पीछे हो जाते हैं। सो इसी प्रकार से इस रेस में आगे बढ़ते हुए, जैसा कि मैंने आपको बताया, दस टेन किलोमीटर तक अट्ठाईस मिनट और तेईस सेकंड में कंप्लीट होता है। और अभी भी वही सेम सिक्स रनर एक साथ इस रेस में सभी एक साथ रन कर रहे थे। और दो हज़ार और इसी प्रकार से थोड़ा सा दस किलोमीटर के छः सात मिनट और आगे बढ़ने पर, यानी कि तकरीबन पैंतीस मिनट के पॉइंट पे इस रेस में जो प्रीवियस ईयर यानी कि 2021 के Berlin Marathon के चैंपियन थे गाय अडोला, इस रेस में अब वो थोड़ा सा पीछे जाने लगे थे, मतलब वो इस रेस में ड्रॉप होने लगे थे और अब आगे की ओर सिर्फ फाइव रनर्स रन कर रहे थे। और वहीं फर्स्ट फिफ्टीन के यानी कि पहला पंद्रह kilometre forty two minute and thirty three second में कंप्लीट होता है। और इस गाय अडोला अब यहाँ से और भी ज़्यादा इस रेस में पीछे हो गए थे। सो इतना ज़्यादा फास्ट पेस के साथ आगे के रनर सभी रन कर रहे थे कि गाय अडोला पीछे हो रहे थे। और यहाँ इस रेस में जैसा कि मैराथन में अगर कोई एथलीट इतने ज़्यादा फास्ट पेस के साथ अगर आगे रन कर रहा है और उस ग्रुप को छोड़कर अगर कोई एथलीट पीछे हो जाता है, तो फिर इतने ज़्यादा फास्ट पेस में और उस ग्रुप को आगे जाकर पकड़ना, आगे जाकर फिर से उसको उनके साथ रन करना बहुत ही किसी भी एथलीट के लिए बहुत ही एक डिफ़िकल्ट सिचुएशन होता है। तो अगर कोई एथलीट एक बार पीछे चला जाता है, इतने ज़्यादा गैप हो जाता है, बढ़ जाता है, तो फिर उसके लिए आगे बढ़ के आगे की ग्रुप को ज्वाइन कर पाना बहुत ही टफ होता है। सो यहाँ से फिर गाय अडोला कंटिन्यू पीछे ही चले जाते हैं।
और इसी प्रकार से इस रेस का first 20 kilometre 56 minute and 45 second में कंप्लीट होता है। और अभी वही सेम फाइव रनर्स आगे की ओर रन कर रहे थे और गाय अडोला अब काफ़ी पीछे चले गए थे। और इसी प्रकार से इस रेस का फ़र्स्ट हाफ़ यानी कि फ़र्स्ट हाफ़ मैराथन इस रेस का 21.1 किलोमीटर फ़र्स्ट हाफ़ इस रेस का 59 मिनट एंड 51 सेकेंड के साथ कंप्लीट होता है। सो, जिस स्पेस से ये सभी रन कर रहे थे तो ये एक सब टू मैराथन होने वाला था। जैसा कि Eliud Kipchoge Marathon को दो घंटे से कम समय में रन किए हैं, लेकिन उसे WORLD RECORD नहीं माना जाता है क्योंकि उसमें जो रेस के नियम और रूल्स जो होते हैं उसमें फॉलो नहीं किए गए थे, जिसके कारण उसे हम WORLD RECORD में नहीं गिनते हैं। सो इस इस Marathon में 2022 के इस Berlin Marathon में पहला हाफ 59 मिनट एंड वन सेकेंड में रन किया गया था। अगर दूसरा हाफ भी सेम टाइम के साथ भी अगर रन कर देते हैं तो यहाँ पर हम क्लियरली एक सब टू Marathon को देख सकते हैं। अगर अगर सेम इस रन करते हैं तो ये तो क्लियर था, लेकिन हाफ वे पॉइंट तक यानी कि इस रेस के फर्स्ट हाफ तक भी वही सेम फाइव रनर एक साथ रन कर रहे थे। और लेकिन यहाँ पर हमें आगे बढ़ने पर 25 किलोमीटर पर इस रेस में काफ़ी चेंजेस देखने को मिलते हैं। जो पिछले जो पिछले पॉइंट पे फाइव रनर्स थे वो अब 25 किलोमीटर पर सिर्फ थ्री रनर्स रह जाते हैं। लेकिन जैसे ही 25 किलोमीटर कंप्लीट होता है, जो कि 61 मिनट एंड 8 सेकेंड में 25 के कंप्लीट होता है, और जैसे ही 55 के यानी कि 25 किलोमीटर कंप्लीट होता है, वहाँ पर उन तीन में से 25 किलोमीटर कंप्लीट करते ही एक रनर स्टॉप हो जाता है। उतने ज़्यादा फास्ट पेस को शायद वो कंट्रोल नहीं कर पाते हैं, तो वहाँ पर वो स्टॉप हो जाते हैं। और अब सिर्फ इस रेस में हमें आगे की ओर सिर्फ दो रनर्स देखने को मिलते हैं, जो कि एक Eliud Kipchoge थे और एक और अदर एथलीट थे। लेकिन जस्ट थोड़े दूर आगे बढ़ते ही ये वो भी रनर इस रेस में धीरे धीरे उतने ज़्यादा फास्ट पेस को नहीं कंट्रोल कर पाते हैं और वो भी धीरे धीरे इस रेस में पीछे जाने लगते हैं। और Eliud Kipchoge twenty five kilometre के जस्ट थोड़े से आगे बढ़ते ही अब इस रेस में सिर्फ अकेले रन करते हैं और 25 किलोमीटर के बाद से इस रेस को पूरे आखिरी तक ये अकेले ही रन करके फिनिश करते हैं। सो किसी भी रेस में आप देखेंगे Marathon में इतने जल्दी पूरे ग्रुप को पीछे छोड़ देना आपको बहुत ही गिने चुने रेस में देखने को मिलेंगे कि कोई एथलीट इतने ज़्यादा फास्ट पेस के साथ रन कर रहे हैं कि वो सभी एथलीट को 25 किलोमीटर तक सभी भी एथलीट को, इलाइट लेवल के एथलीट को पीछे छोड़ दे और इस रेस को 25 किलोमीटर के बाद से अकेले ही फिनिश करें। सो अगर कोई एथलीट इनका साथ यहाँ से अगर 40 किलोमीटर या 35 किलोमीटर तक और अगर साथ देता तो शायद हमें WORLD RECORD देखने को मिल जाता, क्योंकि अगर अगर कोई अदर एथलीट आपके साथ रन करता है तो वहाँ पर एक टफ टफ कंपटीशन मिलता है, जिससे कि आप वहाँ पे और भी ज़्यादा फास्ट रन कर सकते हैं। सो 25 किलोमीटर के बाद से इन्होंने इतने ज़्यादा फास्ट पेस के साथ इस रेस को फिनिश किया लास्ट तक इतने अच्छे टाइम के साथ और WORLD RECORD के साथ, वही एक बहुत ही बड़ी बात है।
सो, काफ़ी टफ होता है कि इतने लंबे रेस को रेस को इतने ज़्यादा फास्ट पेस के साथ अकेले फिनिश करना। सो, 25 किलोमीटर के बाद Eliud Kipchoge जैसे लग रहा था कि इस रेस में फ्लाइंग कर रहे हैं। आप देख सकते हैं कि इतने ज़्यादा फास्ट पेस के साथ और मैराथन के इस पॉइंट पे यानी कि 25-30 किलोमीटर रन करने के बाद कोई एथलीट इतना स्मूथ और इतना कामनेस के साथ रन कर सकता है, ये आप किसी भी एथलीट में नहीं देखने को मिलेगा। और यहाँ पर Eliud Kipchoge काफ़ी ज़्यादा स्मूथ आप देख सकते हैं इनके स्ट्राइड जो इनके पैर हैं कितने अच्छी तरह से, कितने स्मूथली और कितने कामनेस के साथ चल रहे हैं, जैसे लग रहा है कि ये कोई सुबह का मॉर्निंग जॉगिंग करने निकले हों और कितने रिलैक्स होकर ये यहाँ पर रन कर रहे हैं और काफ़ी ज़्यादा ये अपने इस मैराथन को लेकर, वर्ल्ड रिकॉर्ड को लेकर काफ़ी ज़्यादा फोकस्ड है। आपको इनके चेहरे पे कोई भी रिएक्शन नहीं देखने को मिलेगा, लेकिन अगर आप किसी अदर एथलीट को इस पॉइंट पे इतने ज़्यादा फास्ट पेस के साथ मैराथन में रन करते हुए देखेंगे तो आपको उनके चेहरे को देखने के, आपको उनके वहाँ पर उस पेस को, आपको उनके चेहरे पर उतना ज़्यादा फास्ट को वो मतलब दिखता है उनके चेहरे पे कि वो कितना टफ यहाँ पर मेहनत कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पर इनके चेहरे पे कोई भी रिएक्शन नहीं है, कितने स्मूथ तरीके से ये आराम से इस मैराथन को रन कर रहे हैं। और इसी प्रकार से इस रेस का first thirty kilometre one hour twenty five minute and forty second में कंप्लीट होता है। और वहीं thirty five kilometre one hour forty minute and ten second में कंप्लीट होता है। तो यहाँ पर ये थोड़ा सा इस रेस को स्लो कर गए थे, जिससे कि ये लग रहा था कि अब आ, ये सब टू के बाहर मैराथन जा रहा था, यानी कि दो घंटे से कम समय में का पेस ये अब नहीं रन कर पा रहे थे। लेकिन ये वह एक चीज़ तो क्लियर था कि यहाँ पर मैराथन का वर्ल्ड रिकॉर्ड तो देखने को मिलेगा ही। सो चालीस किलोमीटर का मार्क यानी कि forty kilometre one hour fifty four minute and fifty three second में कंप्लीट होता है। सो यहाँ से अब सिर्फ दो किलोमीटर Eliud Kipchoge को और रन करना था, और जैसे ये दो किलोमीटर और रन करते हैं और अपने पीस को थोड़ा सा बढ़ा लेते हैं और ये इजीली इस रेस को फर्स्ट प्लेस पर फिनिश करते हैं two hours one minute and nine second के टाइम के साथ। और आप इस रेस को इनको फिनिश करने के बाद भी सक, देख सकते हैं इनके चेहरे पर कोई भी थकावट नहीं है, अभी भी ये स्माइल कर रहे हैं और स्टिल ये अभी भी रन कर रहे हैं, जैसे लग रहा है कि अभी भी ये इसी पेस में पाँच दस किलोमीटर और रन कर जाएंगे और इन्हें कोई भी टेंशन नहीं है। सो और इस रेस को इन्होंने फर्स्ट प्लेस के जो फिनिशर थे उनसे फाइव मिनट से ज़्यादा के गैप से जीता है। सो देखिए मैराथन जैसे जो कि इतने बड़े बड़े रेस में ये इतने बड़े गैप के साथ आपको कोई इतना कम ही एथलीट देखने को मिलेंगे जो कि पाँच मिनट से भी ज़्यादा के गैप से एक मैराथन को जीते। तो पूरी तरह से ये मैराथन के फील्ड को पूरी तरह से डोमिनेट कर रहे हैं, मतलब कोई भी एथलीट इनके आसपास का नहीं, पच्चीस किलोमीटर तक ही सभी को पीछे छोड़ दिए और रेस विन भी करते हैं, अकेले पूरा रन करते हैं और उसके बाद भी ये आप कह सकते हैं फाइव मिनट से ज़्यादा के डिफरेंस से सेकंड प्लेस के फिनिशर से जीते हैं। सो, जैसा कि मैंने आप सब आपको बताया कि इन्होंने two hours one minute and nine second के टाइम के साथ इन्होंने इस रेस को फ़र्स्ट प्लेस पे फिनिश किया और वहीं सेकंड पे ही थे केनिया के ही एथलीट मार्क कोरिर, जिन्होंने कि two hours five minute and fifty eight second के टाइम के साथ इस रेस को फिनिश किया सेकेंड प्लेस पे। और वहीं थर्ड प्लेस पे फिनिश करते हैं इथोपिया के तदु अबेट, जिन्होंने कि two hours six minute and twenty eight second में इस रेस को थर्ड प्लेस पर फिनिश किया है। सो, इस रेस का जो फ़र्स्ट हाफ़ था वो हम मैंने जैसा आप सभी को पहले ही बताया था 59 मिनट एंड 51 सेकेंड में कंप्लीट और second half one hour one minute में कंप्लीट हुआ है। सो फ़र्स्ट हाफ़ इनका का फास्ट था, लेकिन सेकेंड हाफ़ इनका फ़र्स्ट हाफ़ के कंपैरिजन में one minute nine second slow था, जिससे कि हमें इसी कारण से यहाँ पर एक सब टू मैराथन मतलब कि मैराथन दो घंटे से कम समय में नहीं देखने को मिला। और इस रेस में इनका फास्टेस्ट किलोमीटर था वो था two minute thirty six second पर किलोमीटर का पेस, और वहीं स्लोएस्ट इनका वन किलोमीटर था जो था थ्री मिनट ट्वेल्व सेकेंड। और इनका पहला दूसरा मतलब कि पाँच एक से पाँच किलोमीटर, पाँच से दस किलोमीटर, दस से पंद्रह, बीस से पच्चीस, पच्चीस से तीस, तीस से पैंतीस, पैंतीस से चालीस का जो पाँच किलोमीटर था वो पहला पाँच किलोमीटर चौदह मिनट चौदह सेकेंड, दूसरा पाँच किलोमीटर चौदह मिनट आठ सेकेंड, तीसरा पाँच किलोमीटर चौदह मिनट दस सेकेंड और चौथा पाँच किलोमीटर चौदह मिनट बारह सेकेंड, पाँचवा पाँच किलोमीटर चौदह मिनट चौबीस सेकेंड, छठवां पाँच किलोमीटर चौदह मिनट बत्तीस सेकेंड और सतवां पाँच किलोमीटर चौदह मिनट तीस सेकेंड और आठवां पाँच किलोमीटर चौदह मिनट तिरालीस सेकेंड। सो इनका जो फास्टेस्ट पाँच किलोमीटर था वो था पाँच किलोमीटर से दस किलोमीटर के बीच का पाँच किलोमीटर, जो कि इन्होंने सिर्फ फोर्टीन मिनट और एट सेकेंड में रन किया था। और इनका जो स्लोएस्ट फाइव किलोमीटर था वो था इनका सबसे लास्ट का फाइव किलोमीटर, यानी कि थर्टी फाइव किलोमीटर से फोर्टी किलोमीटर के बीच का पाँच किलोमीटर, जो कि इन्होंने forty minute and forty three second में रन किया था। और तो Eliud Kipchoge अगर इस साल के ट्वेंटी ट्वेंटी फोर के पेरिस ओलंपिक में पार्टिसिपेट करते हैं तो इनका ये पांचवा ओलंपिक होगा। और अगर ये आ, इस इस बार के ओलंपिक में भी, हाँ वो तो क्लियर है कि ये अगर फिट रहते हैं तो जिस हिसाब से ये मैराथन में डोमिनेंट सभी एथलीट को कर रहे हैं तो ईजिली इस बार के ट्वेंटी फोर के ओलंपिक का भी ये गोल्ड मेडल जीत जाएँगे। लेकिन अगर ये इस बार के ओलंपिक का भी अगर पेरिस ओलंपिक का gold medal marathon gold medal जीतते हैं तो ये मैराथन हिस्ट्री के एकमात्र ऐसे एथलीट होंगे जो कि थ्री टाइम्स मैराथन जैसे इवेंट के थ्री टाइम्स ओलंपिक चैम्पियन है रहेंगे। और ये फिफ्थ इनका ओलंपिक हुआ। अब ये भी ध्यान दीजिए, पहले दो ओलंपिक्स में ये five thousand and ten thousand metre के में पार्टिसिपेट किए थे और अब थर्ड फोर्थ में ये मैराथन में किए थे और अब ये फिफ्थ ओलंपिक्स में भी मैराथन के इवेंट में ही पार्टिसिपेट करेंगे। अगर ये तीसरी बार करते हैं तो ये यही मैराथन हिस्ट्री का एकमात्र ऐसे एथलीट होंगे।
सो, अब अभी हाल ही में London Marathon भी हुआ है आ, शायद दो अक्टूबर को। तो मैं उसके ऊपर भी आ, एक बहुत ही जल्द एक पूरी डिटेल में उसके ऊपर भी वीडियो बनाने वाला हूँ। उसमें केनेनिसा बकेले भी पार्टिसिपेट किए थे। सो बस गाइस आज की वीडियो में इतना ही। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल पर बने रहें। तब तक के लिए बस इतना ही।